हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए क्लास 12 चैप्टर 4 डिटर्मिनेंट से एक क्वेश्चन लेकर आया हूं। सर वैसे तो ये क्वेश्चन वन मार्क्स का ही है, बट सर क्वेश्चन की लैंग्वेज बहुत तगड़ी है। क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझना जरूरी है। अगर आप क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझ गए ना तो क्वेश्चन को देखकर सिर्फ आप आंसर, आंसर बता सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बाल को बिना किसी देरी के आरंभ करते हैं। देखिए, if the value of a third order determinant is 12, okay sir, उस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है? थर्ड ऑर्डर, यानी कि ऑर्डर थ्री इंटू थ्री है, और उसके डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या है सर? 12 है। तो बच्चों n हो गया 3, ऑर्डर को हम n से डिनोट करते हैं, और सपोज कर, कर लो कि वो जो मैट्रिक्स है ना वो उसका नाम a है, तो फिर a का डिटर्मिनेंट कितना आएगा? 12 आएगा, ठीक है। ओके सर, एक मैट्रिक्स A है A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, ये मैट्रिक्स है सर, ठीक है। इसके डिटर्मिनेंट की वैल्यू 12 है, ऑर्डर थ्री इंटू थ्री है। आगे then find the value of the determinant, आप मुझे उसके डिटर्मिनेंट की वैल्यू बता दो सर, किसके? Formed by replacing each element by its cofactor. हर एक एलिमेंट की जगह किसने ले ली है? अब कोफैक्टर ने ले ली है। तो फिर कोफैक्टर के होल डिटर्मिनेंट की वैल्यू बताओ सर क्या होगी। अब सुनो ध्यान से, सुनो ध्यान से, मैं बताता हूं आप लोगों को। कोफैक्टर की बात कर रहे हैं सर आप, कोफैक्टर का मैं निकालू ना तो क्या आ जाएगा फिर मेरा A one one, A one two, A one three, ठीक है, A two one, A two two, A two three, then A three one, A three two और ए थ्री थ्री। सर ये आ गया मेरा कोफैक्टर, ठीक है सर, समझ आ गया। इसकी वैल्यू बताओ। अबे सर वैल्यू, इसकी वैल्यू तो दो, कोफैक्टर के एलिमेंट की वैल्यू तो दो, मैं सॉल्व कर लूंगा। लेकिन सर आपने तो कुछ दिया ही नहीं इनके बारे में, एलिमेंट के बारे में कुछ बोला ही नहीं कि हाँ एलिमेंट भी देते तो मैं कोफैक्टर फाइंड कर लेता, लेकिन सर ऐसा कुछ भी नहीं है, अब मैं कैसे सॉल्व करूं? समझ रहे हो बच्चों, क्योंकि कोफैक्टर के डिटर्मिनेंट का कोई फॉर्मूला नहीं होता, इसका कोई अपना कोई फॉर्मूला नहीं होता जिसे मैं सॉल्व कर सकूं। तो अब समझिए क्वेश्चन होगा कैसे। सर एक बात बताओ बच्चों, इनवर्स के बाद आप क्या फाइंड करते हैं? इनवर्स अगर फाइंड करना हो, इनवर्स फाइंड करना हो तो कोफैक्टर के बाद क्या फाइंड करते हैं? एडजॉइंट। चलो फाइंड करो एडजॉइंट क्या होगा। सर सुनिए मेरी बात ध्यान से, एडजॉइंट ऑफ ए अगर मुझे फाइंड करना हो तो क्या होगा? सर एडजॉइंट कुछ और नहीं होता, ट्रांसपोज ऑफ कोफैक्टर होता है, ट्रांसपोज ऑफ कोफैक्टर होता है, ठीक है। आर वन को सी वन बना दो, are to को सी टू बना दो, आर थ्री को सी थ्री बना दो। तो बच्चों A one one, A one two, A one three, A two one, A two two और A two three, A three one, A three two और ए थ्री थ्री। सर मैंने एडजॉइंट फाइंड कर लिया, लेकिन सर एडजॉइंट क्यों फाइंड करा? क्योंकि सर एक बात बताऊं, एक बात बताऊं, एडजॉइंट ए के होल डिटर्मिनेंट का फॉर्मूला होता है, क्या फॉर्मूला होता है? डिटर्मिनेंट ए की पावर एन माइनस वन। तो सर डिटर्मिनेंट ए कितना है मेरे पास? ट्वेल्व, एन क्या है ऑर्डर? थ्री माइनस वन, ठीक है बच्चों, तो ट्वेल्व की पावर टू कितना आ जाएगा आपका? ट्वेल्व की पावर टू वन फोर्टी फोर। ये नीचे तक दिख रहा है आप लोगों को? हाँ जी सर, ठीक है बच्चों, ट्वेल्व की पावर टू कितना हो जाएगा आपका? वन फोर्टी फोर हो जाएगा। किसकी वैल्यू आ गई सर? सर ये वैल्यू आ गई एडजॉइंट ए के होल डिटर्मिनेंट की वन फोर्टी फोर। अब सुनो ध्यान से भाई, इन दोनों के बीच क्या रिलेशन होता है? सर एडजॉइंट कुछ और नहीं होता, इसका ट्रांसपोज होता है। किसका? कोफैक्टर का ट्रांसपोज होता है। अच्छा सर थोड़ी देर के लिए इस एडजॉइंट ए को मैं मैट्रिक्स बी नाम दे रहा हूं। क्या नाम दे रहा हूं? बी नाम दे रहा हूं। तो फिर ये क्या हुआ सर? अगर ये बी है तो ये क्या हुआ सर? सर ये ना, सर ये ना इसका कोफैक्टर है, तो फिर मैं कह सकता हूं कि ये बी ट्रांसपोज हुआ। और बच्चों एक फॉर्मूला, एक प्रॉपर्टी जानते हैं हम, क्या कहता है वो कि किसी भी मैट्रिक्स के डिटर्मिनेंट की वैल्यू उसके ट्रांसपोज के डिटर्मिनेंट की वैल्यू के क्या होती है बच्चों? बराबर होती है। किसी भी मैट्रिक्स के डिटर्मिनेंट की वैल्यू उसके ट्रांसपोज के डिटर्मिनेंट की वैल्यू के बराबर होती है। तो सर ये कुछ और नहीं है, इसका ट्रांसपोज है। सर ये कुछ और नहीं है, इसका ट्रांसपोज है। तो अगर इसकी वैल्यू 144 है तो इसके ट्रांसपो-, इसके ट्रांसपोज की वैल्यू भी क्या आएगी? 144 ही आएगी। तो सर एक बात बताऊं, इसको हटाओ अब। तो सर एक बात बताऊं, कोफैक्टर के होल डिटर्मिनेंट की जो वैल्यू होगी वो भी क्या होगी? 144 ही होगी, क्योंकि सर कोफैक्टर कुछ और नहीं है, इसके एडजॉइंट के डिटर्मिनेंट, एडजॉइंट के ट्रांसपोज है। मैं कन्वर्स करूं तो, तो सर मैं जानता हूं किसी भी मैट्रिक्स के डिटर्मिनेंट की वैल्यू उसके ट्रांसपोज के डिटर्मिनेंट की वैल्यू के बराबर होती है। तो अगर एडजॉइंट ए 144 है तो कोफैक्टर का होल डिटर्मिनेंट भी 144 ही होगा। और ये रहा बच्चों आपका आंसर। ठीक है, तो कहने का मतलब क्वेश्चन कह रहा था एक मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर थ्री इंटू थ्री है और उसके डिटर्मिनेंट की वैल्यू 12 है। ओके, अब उस हर एक एलिमेंट की जगह कोफैक्टर ने ले लिया, तो आप मुझे कोफैक्टर के डिटर्मिनेंट की वैल्यू बताओ। तो मैंने आपसे कहा कोफैक्टर के डिटर्मिनेंट की कोई वैल्यू नहीं होती। ठीक है, आप एक काम करो, ट्रांसपोज करके एडजॉइंट फाइंड करो। ओके, तो एडजॉइंट के होल डिटर्मिनेंट की वैल्यू फाइंड करने का फॉर्मूला होता है सर डिटर्मिनेंट ए की पावर एन माइनस वन और आंसर इज 144। तो मैंने कहा आपसे कि सर कोफैक्टर फिर कुछ और, कुछ और थोड़ी है, इसका क्या है, ट्रांसपोज है। और मैं जानता हूं कि किसी मैट्रिक्स के डिटर्मिनेंट की वैल्यू उसके ट्रांसपोज के डिटर्मिनेंट की वैल्यू के बराबर होती है। तो अगर ये 144 है तो फिर ये भी क्या होगा सर, 144। तो कोफैक्टर का होल डिटर्मिनेंट क्या होगा सर, 144 आपका आंसर। कोई दिक्कत बच्चों? जहर क्वेश्चन था ना, जहर क्वेश्चन था, ठीक है। सो प्लीज इसको वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को खुद से भी कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इससे भी जहर क्वेश्चन के साथ। So thank you so much.